Hello friends, मैं archana singh आपका upsc / uppsc के paper number 2 GS paper number 2 mains में आप लोगों का स्वागत करती हूं। तो हम लोग कर रहे हैं जनरल स्टडी पेपर 2, जो कि मेनली हमारा पॉलिटी का सब्जेक्ट है और सामाजिक जो विषय हैं उसको लेकर है ये सब जो पेपर है। तो इसका पॉइंट नंबर 1 हम कर रहे हैं। तो इसमें ऑलमोस्ट जो पॉइंट नंबर 1 है इसका ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। आज का ये लास्ट लेक्चर होगा जिसमें हम भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में बात करेंगे, क्योंकि भारतीय संविधान अगर पूरा भी पढ़ लिया और उसकी प्रस्तावना के बारे में ही नहीं जाना तो हमने कुछ भी नहीं जाना, क्योंकि हमारी जो संविधान की आत्मा है वो भारतीय संविधान की प्रस्तावना या उद्देशिका को ही कहा जाता है। तो इसके बारे में आज के लेक्चर में हम पूरी डिटेल से स्टडी करेंगे और आज ही आपको इसका PDF भी प्रोवाइड हो जाएगा, जो कि success मंच फेसबुक पेज, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, और success मंच टेलीग्राम चैनल जिसका भी लिंक वहीं आपको मिलेगा। वहां से आप उसको ज्वाइन करिए और वहां से आप PDF drive के थ्रू ले सकते हैं। तो अगर जिसको PDF मिलने में प्रॉब्लम हो रही है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं ज़रूर उसे पर्सनली प्रोवाइड करवाऊंगी PDF। तो आज शुरू करते हैं संविधान की प्रस्तावना की क्या उपयोगिता है, क्या उसमें मेन शब्द हैं और एग्ज़ाम में पेपर में जो क्वेश्चंस हैं वो कैसे कैसे आ सकते हैं और अपने हम आंसर राइटिंग को कैसे अट्रैक्टिव बना सकते हैं, आज के लेक्चर में ये बात करेंगे हम लोग। तो जो व्यूवर्स पहली बार देख रहे हैं चैनल को, प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मेंस की रिलेटेड हिंदी की सीरीज़ सबसे पहली बार यूट्यूब पे चलाई जा रही है। ऐसी सीरीज़ आप लोगों को कहीं भी नहीं मिलेगी जो कि मेंस से रिलेटेड है और हिंदी में है स्पेशली। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि भारतीय संविधान का हमने लास्ट जो क्लासेस करी थी उसमें ऐतिहासिक आधार, विकास विशेषताएं, संशोधन, महत्वपूर्ण प्रावधान, आधारभूत संरचना, संविधान के आधारभूत प्रावधानों के विकास में उच्चतम न्यायालय की भूमिका, ये टोटल ओवरऑल टॉपिक हो चुका है कंप्लीट। आप PLAYLIST में GS paper 2 डाल के वहाँ पे आप देख सकते हैं, प्रॉपर ये टॉपिक हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज के लेक्चर में हम भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में बात करेंगे। तो क्वेश्चन इस टाइप से आता है, एक आध मैंने पेपर्स में स्टेट PCS के पेपर्स में भी देखा है कि भारतीय संविधान की उद्देशिका की के मूल शब्दों की व्याख्या करते हुए उद्देशिका को समझाइए। तो ये पूरा प्रॉपर इस टाइप से क्वेश्चन आता है, या क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, भारतीय संविधान की उद्देशिका लिखिए और उसके अंदर सम्मिलित मूल शब्दों को आप अपने शब्दों में समझाइए। तो जैसे कि यहाँ मूल शब्द का मतलब यहाँ पर आपको प्रभुत्व संपन्न हो गया, समाजवादी हो गया, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, ये होते हैं मूल शब्द। तो इनके बारे में डिटेल में स्टडी करना यही होता है। और अगर हम MP की बात करें तो उसमें एक एक शब्द के भी कभी कभी व्याख्या आ जाती है कि पंथ निरपेक्ष 3 नंबर में क्वेश्चन आ जाएगा कि पंथ निरपेक्ष की व्याख्या कीजिए। तो इस टाइप से इसलिए आज का पेपर मैं MP, UP और UPSC तीनों का कंबाइन लेकर आई हूँ जो आज का लेक्चर होने वाला है। तो सबसे पहले आप लोगों को भारतीय संविधान की उद्देशिका याद होनी चाहिए क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। प्लस प्री में भी कुछ क्वेश्चन ऐसे आए हुए हैं जो आपने देखे होंगे कि ये शब्द प्रस्तावना में या उद्देशिका में है या नहीं। जैसे कि एक बार क्वेश्चन आया था कि जो न्याय है वो कौन-कौन से न्याय हैं, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक या ये तीनों। तो इस टाइप से क्वेश्चन भी आ जाते हैं, तो इसलिए उद्देशिका को आप लोगों को लर्न करना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं उद्देशिका क्या है। तो उद्देशिका हम भारत के लोग से शुरू होती है क्योंकि पूरा जो लोकतंत्र है वो भारत के लोगों पर ही डिपेंड करता है। तो भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए उसके समस्त नागरिकों को, अब आप ये ध्यान रखेंगे न्याय कैसा होना चाहिए, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक। और स्वतंत्रता कैसी होनी चाहिए, विचार की, अभिव्यक्ति की, विश्वास की, धर्म की और उपासना की। मतलब 5 तरह की स्वतंत्रताओं की बात की गई है। समता 2 तरह की बात की गई, प्रतिष्ठा और अवसर की। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि कितने तरह की समताओं की उद्देशिकाओं में बात की गई है, तो ये है प्रतिष्ठा और अवसर की समानता। समता या समानता एक ही चीज़ होती है। प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर 1949 मिति शीर्ष मार्ग शुक्ला सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं। ये तिथि भी आप याद रखेंगे, 26 नवंबर 1949, जिस दिन हमारा संविधान मतलब कि प्रॉपर वे में लागू हुआ था। वैसे तो हुआ था 26 जनवरी को, बट सारा संविधान का जितने भी काफ़ी सारे जो रूल्स थे वो 26 नवंबर को ही लागू कर दिए गए थे। तो होप आपको इस उद्देश्य का समझ में आ गई होगी और इसे लर्न भी आप लोग कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं अब हमें क्या करना है। तो हम इसमें मूल तत्व जो है भारतीय संविधान के वो देख लेते हैं। तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना जवाहरलाल नेहरू द्वारा बनाए गए या पेश किए गए उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है। तो इसको पेश किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। प्रस्तावना को प्रथम अमेरिकी संविधान में शामिल किया गया था। संविधान विशेषज्ञ नानी पालकीवाला ने संविधान की प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र भी कहा है। तो ये छोटी छोटी जो ये चीज़ें हैं ये आप अपने जो आप इंट्रो लिखेंगे क्वेश्चन का, उसमें आप ये सब डाल सकते हैं। प्रस्तावना को भारतीय संविधान का परिचय पत्र कहा जाता है। 1976 में 42वें संविधान संशोधन द्वारा इसमें संशोधन किया गया, जिसमें 3 नए शब्द जोड़े गए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हर एक जो भी अगर प्रस्तावना से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो आप इसमें इंट्रो में या कंक्लूजन में ये शब्द डालेंगे तो आपका इफेक्ट बहुत अच्छा पड़ेगा। समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता को जोड़ा गया। प्रस्तावना भारत के सभी नागरिकों के लिए न्याय, स्वतंत्रता, समानता को सुनिश्चित करती है और लोगों के बीच भाईचारे को बढ़ावा देती है। तो प्रस्तावना का कार्य क्या है, तो आप ये लिख सकते हैं, न्याय, स्वतंत्रता, समानता को सुनिश्चित करना और भाईचारे को बढ़ावा देना। इसको मतलब इस पॉइंट्स जो छोटे छोटे कीवर्ड्स होते हैं इन्हीं को आप लोगों को एक्सप्लेन करना होता है और यही मेंस आंसर राइटिंग की जो मेन चीज़ें होती हैं वही होती हैं। चलिए आगे देख लेते हैं प्रस्तावना के मूल शब्दों की व्याख्या। तो मैं फटाफट ये शब्द बता देती हूँ आपको। जैसे कि पहला आया था संप्रभुता। तो प्रस्तावना ये दावा करती है भारत एक संप्रभु देश है। संप्रभु का मतलब होता है कि भारत किसी भी विदेशी और आंतरिक शक्ति से नियंत्रण से पूर्णतः मुक्त है और संप्रभुता संपन्न राज्य है। भारत की विधायिका को संविधान द्वारा तय की गई सीमाओं के विषय में देश में कानून बनाने का अधिकार प्राप्त है। मतलब किसी भी और देश का हमारे देश पे आधिपत्य नहीं है। सिंपल ये वर्ड्स है संप्रभुता के। नेक्स्ट धर्मनिरपेक्षता, ये तो आप लोग सभी जानते होंगे, एक बार बस देख लेते हैं इसे कि धर्मनिरपेक्षता जो शब्द था 1976 में 42वें संविधान संशोधन द्वारा अधिनियम की प्रस्तावना में जोड़ा गया था। और धर्मनिरपेक्ष का अर्थ है यहाँ पर भारत में सभी धर्मों को राज्यों से समानता, सुरक्षा और समर्थन पाने का अधिकार है। और भारतीय संविधान के भाग 3 के अनुच्छेद 35 से 28 तक मौलिक अधिकार के रूप में धर्म की स्वतंत्रता को सुनिश्चित यहाँ किया जाता है। तो मौलिक अधिकार में भी धर्मनिरपेक्षता की व्याख्या की गई है, जैसे कि उद्देशिका में की गई है। <clears throat> Next हम बात करेंगे लोकतांत्रिक। डेमोक्रेटिक का मतलब होता है कि संविधान की स्थापना एक सरकार के रूप में होती है जिसे चुनाव के माध्यम से लोगों द्वारा निर्वाचित होकर अधिकार प्राप्त होते हैं। प्रस्तावना इस बात की पुष्टि करती है कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है, जिसका अर्थ है कि सर्वोच्च सत्ता लोगों के हाथ में। लोकतांत्रिक शब्द का प्रयोग राजनैतिक, आर्थिक, सामाजिक लोकतंत्र के लिए प्रस्तावना के रूप में किया जाता है। सरकार के जिम्मेदार प्रतिनिधि, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, एक वोट एक मूल्य, स्वतंत्र न्यायपालिका आदि लोकतंत्र की विशेषताएं हैं। तो अगर हम लोकतंत्र की बात करें तो एक अगर इसमें सिंपल मीनिंग में अगर बोलूँ तो हमारी जो देश की सरकार है उसको चुनने का अधिकार भारत के प्रत्येक नागरिक को है जो कि 18 वर्ष से ऊपर है। इसी को हम लोकतंत्र कहेंगे। इसमें एक जो व्यक्ति है एक वोट देकर अपने अधिकारों का प्रयोग कर सकता है। हमारे यहाँ न्यायपालिका स्वतंत्र है जो कि विधायिका और कार्यपालिका दोनों से सर्वोपरि है, तो इसी को लोकतंत्र कहा जाता है। नेक्स्ट है गणराज्य। गणराज्य का मतलब होता है कि एक गणराज्य अथवा गणतंत्र में राज्य का प्रमुख प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से लोगों द्वारा चुना जाता है। मतलब कि यहाँ पर ये नहीं है कि एक राजा बन जाता है जैसे कि ब्रिटेन में है। यहाँ पर है राष्ट्रपति होता है जो कि परोक्ष रूप से, यहाँ प्रत्यक्ष रूप से तो प्रधानमंत्री चुना जाता है बट परोक्ष रूप से राष्ट्रपति चुना जाता है जो कि एक गणराज्य का सूचक है। भारत का राष्ट्रपति लोगों द्वारा चुना जाता है, जिसका अर्थ संसद और राज्य विधानसभाओं में अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से होता है। और इसके अलावा गणतंत्र में राजनीतिक संप्रभुता के एक राजा के बजाय लोगों के हाथों में निहित होती है। जैसे कि मैंने भी बात की कि ब्रिटेन एक हम गणराज्य नहीं कह सकते, लेकिन इंडिया एक गणराज्य है। नेक्स्ट इसमें जो शब्द आया है वो न्याय आया है। तो प्रस्तावना में हमने जैसे अभी देखा था कि तीन अलग अलग न्यायों की व्याख्या की गई थी, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक, जिन्हें मौलिक और नीति निर्देशक सिद्धांतों में भी बताया गया है। मतलब मौलिक सिद्धांतों में भी न्याय की बात की गई है, मौलिक जो हमारे अधिकार हैं, और नीति निर्देशक सिद्धांत जो कि राज्य का कर्तव्य होता है उसमें भी जस्टिस की बात की गई है। नेक्स्ट, स्वतंत्रता का अर्थ है एक व्यक्ति को मजबूरी के अभाव या गतिविधियों के वर्चस्व के कारण तानाशाही, गुलामी, चाकरी, कारावास और तानाशाह आदि से मुक्ति या स्वतंत्र कराना। मतलब कि स्वतंत्रता का मतलब उसे हर तरह से स्वतंत्रता देना, विचार से देना, अभिव्यक्ति से देना, वो कहीं भी काम करने के लिए स्वतंत्र है, वो कहीं आने जाने के लिए स्वतंत्र है, वो किसी का गुलाम ना बने इसलिए स्वतंत्र है। तो हर चीज़ से स्वतंत्र है भारत में, किसी चीज़ का कोई गुलामी नहीं है। नेक्स्ट है समानता। समानता से अभिप्राय समाज के किसी वर्ग के खिलाफ विशेषाधिकार या भेदभाव को समाप्त करने से है। मतलब कि किसी भी एक वर्ग का वर्चस्व नहीं रहेगा, सब इक्वल रहेंगे यहाँ पर। तो संविधान की प्रस्तावना देश के सभी लोगों के लिए स्थित और अवसरों की समानता प्रदान करती है। संविधान देश में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक समानता प्रदान करने का प्रयास करता है। चलिए आगे बात करते हैं भाईचारा। तो भाईचारे का अर्थ यहाँ बंधुत्व की भावना से है। जैसे कि आप नाम से पता चल रहा होगा कि व्यक्ति और राष्ट्र की एकता, अखंडता की गरिमा को बनाए रखने के लिए लोगों के बीच भाईचारे को प्रस्तावना बढ़ावा देती है। लोग एक दूसरे से प्यार से रहें, सम्मान से रहें, स्वतंत्रता से रहें, समानता से रहें और एक दूसरे को जैसे सांप्रदायिक आधार पर दंगे ना हो, यही सब भाईचारा कहलाता है। तो इन सब शब्दों को आप अपने शब्दों में लिखिए। मैंने यहाँ नॉर्मली आपको हिंट दे दिया है कि आप ऐसे ऐसे और इसका मतलब ये होता है लिख सकते हैं। बाकी अगर आपकी लैंग्वेज अपनी होगी तो एग्जामिनर पे ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। तो जितनी ज़्यादा आप आंसर राइटिंग करेंगे, लिखेंगे तो आपको ज़्यादा, क्योंकि अक्टूबर में पेपर होने वाला है, अभी भी आपके पास टाइम है तो आप साथ के साथ डेली 1 से 2 घंटा मेंस के लिए ज़रूर निकालें, क्योंकि प्री पास करने के बाद मेंस पास करना काफ़ी हार्ड होता है। चलिए आगे देख लेते हैं प्रस्तावना के विषय में सुप्रीम कोर्ट द्वारा व्याख्या, क्योंकि प्रस्तावना के बारे में कई बार केसेस आए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में, तो एक्सप्लेनेशन किया है सुप्रीम कोर्ट ने preamble का अपने। तो क्या क्या कहा गया है, तो संविधान में प्रस्तावना को तब जोड़ा गया जब बाकी संविधान पहले से ही लागू हो गया था। बेरूबरी यूनियन के मामले में 1960 सुप्रीम कोर्ट में ये कहा था कि प्रस्तावना संविधान का हिस्सा नहीं है। हालांकि ये स्वीकार किया गया यदि संविधान के किसी भी अनुच्छेद में एक शब्द अस्पष्ट या उसके एक से अधिक अर्थ होते हैं तो प्रस्तावना को एक मार्गदर्शक के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। मतलब ये कहा गया बेरूबरी यूनियन मामले में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो प्रस्तावना है वो संविधान का एक पार्ट नहीं है, बट अगर कोई शब्द ऐसा मिला संविधान में जिसको हम समझ नहीं पा रहे हैं या जिसके एक से अधिक मीनिंग निकाले जा रहे हैं तो हम प्रस्तावना को वहाँ यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है केशवानंद भारती मामले 1973 में सुप्रीम कोर्ट ने अपने पहले फैसले को पलट दिया और ये कहा कि प्रस्तावना संविधान का हिस्सा है। अब यहाँ पे आप देख लीजिए कि बेरूबरी यूनियन मामले में सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया और केशवानंद मामले में उन्होंने हाँ कर दिया। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दो केसेस हैं। इससे संविधान के अनुच्छेद 368 के तहत संशोधन किया जा सकता है और इसके मूल ढांचे में परिवर्तन नहीं किया जा सकता। मतलब संशोधन मतलब कि जैसे इसमें 3 शब्द जोड़े गए, पंथ निरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, तो ऐसे संशोधन किया लेकिन उसे कम नहीं किया जा सकता, जो उसका मेन फीचर है उसे कम नहीं किया जा सकता। एक बार फिर भारतीय जीवन बीमा निगम के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि प्रस्तावना संविधान का हिस्सा है। तो सुप्रीम कोर्ट की अगर व्याख्या करने को आएगा तो इसमें आप वेन डायग्राम बना के या फिर पॉइंटर्स डाल के लिख सकते हैं कि बेरूबरी मामले में ये कहा, केशवानंद मामले में ये कहा और ऐसे ऐसे इसकी व्याख्या की गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो हमारी ये प्रस्तावना का लेक्चर यहीं ख़त्म होता है। तो आपका ये पॉइंट नंबर 1 ओवरऑल कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट जब क्लास होगी तो हम इसका पॉइंट नंबर 2 लेके चलेंगे और लाइन वाइज सारा सिलेबस ऑलमोस्ट ख़त्म करने की यहाँ कोशिश करेंगे। तो होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो please like share subscribe our channel. Thank you, thanks for watching success manch.